सर कृषि कानूनों को लेकर उसका जो विरोध कर रहे हैं किसान, दिल्ली में आज जो हंगामा हुआ आईटीओ पर आप लोगों ने भी देखा होगा न्यूज़ चैनलों पर कि किस प्रकार से वहाँ उन्होंने हुड़दंग किया किसानों ने। क्या मानते हैं कि ये लोग किसान हो सकते हैं?
देखिए, जो किसान आंदोलन के नाम पर जो आज दिल्ली के अंदर तमाशा हो रहा है, वो आईटीओ पे हो रहा है, बाकी जगह पर हो रहा है। सरकार ने पहले ही सारी यूनियन के नेताओं से लिखित के अंदर आश्वासन लिया था कि शांतिपूर्ण तरीके से ये सारा आंदोलन रहेगा, यात्रा रहेगी, जिसका नाम ट्रैक्टर परेड दिया था वो परेड होगी। और दिल्ली सरकार ने भी, केंद्र सरकार ने भी बड़ा मन दिखाते हुए इसमें उनको पूरा समर्थन, पूरा सहयोग देने का आश्वासन दिया था। लेकिन जिस तरीके का उपद्रव आज पूरी दिल्ली के अंदर हो रहा है, ये किसी तरह से भी ये आंदोलन और शांतिपूर्ण आंदोलन के नाम पर जो गुंडागर्दी और अराजकता फैलाने का काम हो रहा है, ये किसी तरह से भी आंदोलन का रूप इसको नहीं कहा जा सकता। ये किसान आंदोलन को इस तरीके से बिल्कुल भी आंदोलन के उसमें नहीं देखा जा सकता। ये तो सरेआम पूरे के पूरा जो मैं भी टेलीविज़न पे देख रहा था कि जिस तरीके से ट्रैक्टरों को लगा के बसों को पलटने का काम हो रहा है, जिस तरीके से पत्थर फेंके जा रहे हैं, यानी वो यात्रा निकालने गए थे या ये सब असला लेके तलवारें लहराई जा रही हैं, ये आंदोलन का हिस्सा होता है क्या? ये स्वतंत्र भारत के अंदर और स्वतंत्र भारत में आज गणतंत्र दिवस पर एक काला अध्याय जो किसान आंदोलन के नाम पर लिखा गया है, मैं इसकी घोर निंदा करता हूं। ये किसी तरह से भी इसको ठीक नहीं ठहराया जा सकता।
किसे दोषी मानते हैं? क्या सरकार इसके लिए पहले से तैयार नहीं थी या विपक्ष का इसके पीछे हाथ लगता है? आपकी, आप क्या किस नज़रिए से देखते हैं?
देखिए देखिए मोदी सरकार इतनी संवेदनशील सरकार है कि 11-11 दौर की बातचीत शायद ये भी आज़ाद भारत के अंदर पहली बार हुआ होगा कि बार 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 बैठ के किसानों की बात को सुनने का काम किया है। लेकिन किसान जिस जिद पर अड़े हुए हैं कि ये तीन आ, वो वापस होंगे, बिल वापस होंगे तभी हमारा आंदोलन समाप्त होगा। ये तीन आंदोलन सरकार जिस दिन वापस कर लेगी उस दिन पार्लियामेंट का अस्तित्व खत्म हो जाएगा, उस दिन संविधान का अस्तित्व खत्म हो जाएगा। चुने हुए प्रतिनिधियों ने बहुमत के साथ कोई कानून बनाया है और इस तरीके से दबाव बना के कानून को यदि कोई वापस कराने की बात करेगा तो ये किसी तरह से भी संविधान के तौर पर, लोकतंत्र के तौर पर जो है ठीक नहीं कहा जा सकता। और आज भी मैं आपके माध्यम से किसानों से अपील करूंगा कि स्थिति को संभालो आप लोग, चीज़ों को समझो आप लोग, टेबल के ऊपर आके बातचीत करो। हमेशा बातचीत का अंत जो होगा, सुखद परिणाम जो निकलेगा वो बातचीत से ही निकलेगा। इस तरीके से या ट्रेल ट्रैक्टरों में बैठ के ये हथियार लेकर घूमने से, दिल्ली में अराजकता फैलाने से इसका हल नहीं निकलेगा। और ये पूरा देश इसको एक दूसरी दृष्टि से देख रहा है, देश ही नहीं देख रहा, पूरी दुनिया की नज़र इसके ऊपर लगी हुई है कि हिंदुस्तान के किसानों के नाम पर यह आंदोलन क्या रूप लेता जा रहा है। मैं इसकी घोर रूप से भर्त्सना करता हूँ।
लेकिन डॉक्टर साहब, ग्यारह दौर की बैठक हो चुकी है सरकार और किसानों के बीच में, लेकिन कोई हल निकल निकल नहीं पा रहा है। क्या सरकार को अपना कुछ फैसला चेंज करना पड़ेगा? क्योंकि ये जो किसान है ये तो मानने वाले ही नहीं है, इनका कहना तो सिर्फ रद्द किया जाए और इस प्रकार से यदि आंदोलन करेंगे दिल्ली में जिस तरीके से हुआ तो इधर आने वाले समय के अंदर देश की स्थिति और ख़राब हो सकती है।
देखिए, यही तो मैं आप लोगों से आपके माध्यम से कह रहा हूँ कि हमेशा किसी भी समस्या का हल बातचीत से निकलता है और सरकार खुले मन से संवेदनशीलता के साथ उनके प्रतिनिधियों से, उन्होंने कहा चालीस प्रतिनिधि बात करेंगे, चालीस प्रतिनिधियों को उन्होंने कहा बात करें, लेकिन उसके अंदर यदि कानून के अंदर कोई कमी है, कोई बिल के अंदर खामियां है तो बताए, सरकार उसको दूर करने को तैयार है। लेकिन जो पार्लियामेंट ने बिल पास किया है, यदि इस तरीके से बिल वापस होने लग गए दबाव के अंदर आके, तो ये देश नहीं चल सकता, ये संविधान नहीं चल सकता, ये इस देश का लोकतंत्र नहीं चल सकता। ये किसानों को और किसान आंदोलन के जो मुखिया बने हुए हैं, जो इनके संगठन के लोग हैं, उनको ये भली बात ही सोचना पड़ेगा कि इस देश को चलाना है, इस लोकतंत्र को चलाना है तो जिद से घर परिवार भी नहीं चल सकते। ये तो इतना बड़ा देश है, इसलिए मैं उनको कहूँगा कि ईश्वर इनको सद्बुद्धि दे और ये बातचीत के टेबल पर बैठकर हमारे कृषि मंत्री के साथ और दूसरे मंत्रियों के साथ बैठकर इसका बातचीत के द्वारा ही हल निकाले। मैं ऐसा आग्रह आप लोग के माध्यम से करना चाहूँगा।
डॉक्टर सबसे बड़ी डॉक्टर साहब सबसे बड़ी बात ये कि देश और दुनिया जानते हैं कि किसान इतना अमीर नहीं होता, आखिर इतना खर्चा जो इनके ऊपर हो रहा है, कहाँ से ये फंडिंग आ रही है? क्या विपक्ष की तरफ कोई इशारा होता है इस तरफ?
देखिए, विपक्ष के पास अब कोई मुद्दे नहीं बचे हैं, विपक्ष के पास कुछ नहीं बचा हुआ है। जितने घपले घोटाले भ्रष्टाचार होता था, मोदी जी की सरकार ने प्रदेश के अंदर से लेकर केंद्रों के अंदर उस सबके ऊपर लगाम लगा दिया है। तो ये इसी तरीके से किसानों के आंदोलन को उकसा के करके, इनको फंडिंग करके, इनकी हर तरीके से मदद करके ये देश में अस्थिरता फैलाना चाहते हैं। लेकिन ये देश का मतदाता, देश का नागरिक बहुत जागरूक है। ये तात्कालिक इसका जो है ये तमाशा तो कर सकते हैं, लेकिन आने वाले समय के अंदर ये इस आंदोलन को इस तरीके से होते हुए देखकर देश का हर आम जन जो है, हर मानस बहुत दुखी है कि ये देश के अंदर किसान आंदोलन के नाम पर ये विपक्षी दल क्या कर रहे हैं। इसकी भी भर्त्सना पूरे देश से शुरू होने वाली है, आप देखते जाइए।
दिल्ली में सरकारी संपत्ति को नुकसान पहुंचाया जा रहा है और पुलिस के जवानों को भी काफ़ी चोटें आई है। क्या मानते हैं कि किसान आंदोलन वास्तव में यही किसान आंदोलन होता है?
देखिए, ये तो पूरी दुनिया देख रही है, पूरा देश देख रहा है कि किसान आंदोलन के नाम पर जितनी दिल्ली के अंदर आज अराजकता हो रही है, इसको कौन आंदोलन का रूप कहेगा। अभी वो स्टेटमेंट आई है कुछ किसान आंदोलन के नेताओं की कि ये असामाजिक तत्व घुसा है। अरे अब तुम इन लोगों को, पहले तो तुम किसान बोलते थे कि इतने लाख किसान आ गए, इतने लाख किसान आ गए, अब तुम अपनी जान बचाने के लिए, अपनी खाल बचाने के लिए तुम ये असामाजिक तत्वों का नाम लेने लगे। तुम लोगों को नहीं पता था कि इस तरह से दिल्ली के अंदर हम जिद करेंगे और लाखों ट्रैक्टरों को ले जाने की हम बात करेंगे तो ये कितना मोह, इतनी भीड़ किसी के काबू में रहती है, किसी अनुशासन में रहती है क्या? तो ये तो तुम लोगों का सोची समझी साजिश थी कि भाई इस तरह दिल्ली के अंदर ले जाके और सारी कानून व्यवस्था को बिगाड़ने का काम करें। मैं इसकी फिर दोबारा से घोर निंदा करता हूँ और ये इसको किसी तरह से भी देश के लोकतंत्र के हित में ठीक नहीं मानता हूँ।
हमारा आखिरी सवाल, क्या सरकार अब भी इन आंदोलनकारियों को मौका देगी धरने प्रदर्शन करने का या इस प्रकार दिल्ली जाने का?
देखिए, ये जो है सरकार ने संवेदनशीलता दिखाते हुए इन सब लोगों को रूट तय किया था, इनको समय तय किया था, लेकिन वो सारी बातें अब गौण हो गई हैं और कानून व्यवस्था बनाना प्रदेश सरकार का भी काम है और केंद्र सरकार का भी काम है। तो मैं नहीं समझ सकता कि इससे ज़्यादा किसी को उपद्रव करने का और अराजकता फैलाने का कोई भी सरकार कहीं भी मौका देगी, मुझे बिल्कुल भी नहीं लगता है।
लेकिन हरियाणा के किसान तो नज़र ही नहीं आ रहा इन आंदोलनकारियों के अंदर।
देखिए, ये तो कुछ गिने चुने लोगों का एक आप जो विपक्ष के लोग हैं उन लोगों की एक साजिश है मोदी सरकार के खिलाफ, और ये उसी आंदोलन को हवा दे के ये जो अराजकता फैला के मोदी सरकार को बदनाम करना चाहते हैं, इनके पास कोई मुद्दा नहीं है, तो ये उसी का एक रूप है जो इस तरह दिल्ली के अंदर सड़कों के, नहीं तो आराम से शांतिपूर्वक किसी को भी अपना विरोध प्रदर्शन करने का मौका सरकार ने दिया है ना। सरकार ने तो रूट दिया, रात तक भी बैठ के बैठ के चलती रही और सारी चीज़ों को इन्होंने तय किया, लेकिन यह सब उस बात को मानने को तैयार नहीं है।
नहीं लगता कि जिन्होंने अराजकता फैलाई दिल्ली के अंदर उनके खिलाफ सख्त से सख्त एक्शन लेना चाहिए सरकार को?
बिल्कुल लेना चाहिए। ये तो बिल्कुल जिन लोगों ने देश के राजधानी है, हमारे देश की शान है, और आज जो है गणतंत्र दिवस है, लाखों हजारों शहीदों के, के बाद जो है ये सपना सुख दिन देखने को मिला था, और उस दिन को इन्होंने चुना है अराजकता फैलाने के लिए। तो निश्चित तौर पर जिन लोगों ने ये अराजकता फैलाने का काम किया है, दिल्ली के अंदर उपद्रव करने का काम किया है, इनके खिलाफ सख्त से सख्त कानूनी कार्रवाई होना चाहिए।